Hey guys, this is Mukesh. Well today in this video आज हम लोग सीखने वाले हैं Tense के बारे में। Tense के डेफिनेशन को जानेंगे और Tense होता क्या है और Tense का क्या काम है, हम लोग Tense क्यों पढ़ते हैं और हमें Tense क्यों पढ़ना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में। Hey guys, if you are watching my video first time and if you haven't subscribed my channel yet, so please subscribe it and click the bell icon so that you'll get my every notification on time. So आइए हम लोग बाय the way बात करते हैं Tense की। वेल, Tense का हिंदी में मीनिंग क्या होता है? काल। Tense को हिंदी बोलते हैं काल। अब जानते हैं ये Tense वर्ड जो है कहाँ से आया है। Tense वर्ड जो है लैटिन के टेम्पस शब्द से लिया गया है। टेम्पस का मतलब होता था समय, तो उस टेम्पस से यहाँ पर एक वर्ड लिया गया जिसको मॉडिफाई करके बदल करके Tense रख दिया गया। ठीक है, अब हम लोग जानते हैं Tense के डेफिनेशन को। Tense एक्चुअली होता क्या है? Tense is a form of verb that shows the time and state of an action. It mean that tense जो है वर्ब के अलग अलग फॉर्म को, ठीक है, वर्ब के अलग अलग फॉर्म को दिखाने का काम करता है कि कोई काम हुआ एक्शन। तो पहले ये बात जानते हैं कि Tense जो है मैंने दो चीज़ें बताती हैं। ये दो चीज़ें आपको बहुत ही खास है जो आपको याद रखना जरूरी है। पहला एक्शन जिसको बोलते हैं वर्ब या कोई काम, उसके बाद सेकंड है टाइम। ये टाइम मीन होता है समय। अब देखिए कैसे कोई भी वर्ब होता है ना, इंग्लिश में जो वर्ब होते हैं वर्ब के पांच अलग अलग फॉर्म होते हैं। Base form, past form, past participle form और आईएनजी फॉर्म और एस और ई एस फॉर्म लास्ट में। Got it? तो ये V one, V two, V three, V four, V five, ये वर्ब के पांच अलग अलग फॉर्म हैं। तो इन सभी वर्ब को टेंसेस के अकॉर्डिंग टू यूज किया जाता है। कुछ सेंटेंस देखिए, आपको ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आएगा, एक्शन क्या होता है और टाइम क्या होता है। वेल, टेंसेस को जानने से पहले हम लोग कुछ चीज़ें जो हैं जिसको हम लोग क्लियर कर लेते हैं ताकि हमको बेटर समझ में आए। तो पहले बात करते हैं, Tense हमें दो चीज़ें बताती हैं। पहला एक्शन जिसको वर्ब कहते हैं, और कोई भी काम होगा, खाना पीना, उठना बैठना, हंसना रोना, चलना, समझाना, सुनना, देखना, ये सारे वर्ब। जैसे अभी आप कौन सा काम कर रहे हैं, मेरे वीडियो को देखने का काम कर रहे हैं, तो ये भी एक काम है, एक्शन है। जिस तरह से आप मेरी बातों को सुन भी रहे हैं तो ये भी एक क्या एक्शन है, कोई काम है। तो ये काम हो रहा है, किस टाइम में हो रहा है? अभी प्रेजेंट में हो रहा है, क्योंकि आप मेरा वीडियो प्रेजेंट में देख रहे हैं। जिस तरह से मेरा वीडियो आप कल देखिएगा, तो कल देखिएगा तो एक्शन कब स्टार्ट होगा? कल होगा, तो वो फ्यूचर टाइम में हो गया। आपने मेरा कल वाली वीडियो देखा कि भैंस के आगे बीन बजाना इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो आपने देखने का काम ख़त्म कर लिया, तो ये काम पास्ट में हो गया। तो टाइम जो है थ्री टाइप के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। कोई भी काम होता है तीन ही टाइम में होता है, या तो वो प्रेजेंट में होगा, या नहीं तो पास्ट में होगा, या नहीं तो अभी हुआ नहीं है, फ्यूचर में होने वाला है या होगा।
In order to understand English and in order to speak English आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी चीज़ बोला जाएगा, कोई भी काम होगा तो वो थ्री टाइम में ही होगा, या तो वो प्रेजेंट में होगा, या तो पास्ट में होगा, या तो फ्यूचर में होगा। तो ये चीज़ें याद रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब बात करते हैं एक्शन की, तो टाइम थ्री टाइप के हो गए। अब एक्शन कितने टाइप के होते हैं, वर्ब कितने टाइप के होते हैं। वर्ब तो मैंने बता दिया V one, V two, V three, V four, V five, but action जो होते हैं उसके कितने फॉर्म में बांटे गए हैं टेंसेस के अकॉर्डिंग टू। वेल टेंसेस के अकॉर्डिंग टू किसी भी काम को चार अलग-अलग भागों में बांटा गया है। It means that action को चार अलग-अलग भागों में बांटा गया है। पहला है इंडेफिनिट Tense, it means that इसको सिंपल Tense भी कहते हैं। और सेकंड है कॉन्टिन्यूस Tense, इसको प्रोग्रेसिव Tense और इम्परफेक्ट Tense भी कहते हैं। और थर्ड है परफेक्ट Tense, और last but not the least perfect continuous tense. तो ये चार अलग-अलग टेंसेस है काम के अनुसार टेंसेस में। अब इन चारों का यूज अलग-अलग है। गॉट it? पहले बात करते हैं इंडेफिनिट Tense की। इंडेफिनिट का मतलब क्या हुआ कि कोई काम कब स्टार्ट हुआ ये मालूम नहीं है, और ये कब खत्म होगा ये भी मालूम नहीं है। तो इंडेफिनिट Tense में क्या होता है, हम लोग को कोई चीज़ मालूम नहीं है, कब स्टार्ट हुआ कोई काम और कब खत्म होगा, दोनों में से कुछ भी मालूम नहीं है। तो ऐसे काम को हम लोग रखते हैं इंडेफिनिट Tense में। और इंडेफिनिट Tense कितने होंगे? प्रेजेंट का indefinite tense, future indefinite tense और PastIndefiniteTense. तो जितने भी टेंसेस यहाँ पर दिख रहे हैं हमको, सबका तीन अलग-अलग होगा। पहले प्रेजेंट के साथ PresentIndefiniteTense, पास्ट के साथ PastIndefiniteTense और फ्यूचर के साथ futureindefinitetense. अब बात करते हैं कॉन्टिन्यूस Tense की। उससे पहले हम लोग इंडेफिनिट Tense का एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं पढ़ता हूँ, तो ये पढ़ना कब शुरू हुआ ये पता नहीं है, और ये कब तक खत चलेगा और कब ये ख़त्म होगा पढ़ना हम लोगों के जीवन में, तो ये मालूम नहीं है। तो कोई काम कब स्टार्ट हुआ कब ख़त्म होगा ये मालूम नहीं, तो उसे बोलते हैं इंडेफिनिट Tense. तो इसको इंडेफिनिट Tense की मदद से बनाएंगे। अब बात करते हैं कॉन्टिन्यूस Tense की। कॉन्टिन्यूस Tense क्या होता है? जो काम चल रहा है, the action which is going on in present, past और फ्यूचर। कोई भी काम चल रहा है वो जारी है। जिस तरह से मैं बाजार जा रहा हूँ, मैं बाजार जा रहा हूँ, I am going to market. इस सेंटेंस में देखिए बाजार जाने का काम क्या हो रहा है, चल रहा है, और बाजार पहुंचने का काम अभी तक खत्म नहीं हुआ है। It means that हम लोग बाजार पहुंचे नहीं हैं, रास्ते में है, वो काम चल रहा है। जिस तरीके से मैं आपको अभी Tense पढ़ा रहा हूँ, तो पढ़ाने का काम क्या हो रहा है, चल रहा है, अब ये खत्म नहीं हुआ। तो कोई भी काम चल रहा है, आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, you are watching my video, तो देखने का काम चल रहा है। तो कोई भी काम चल रहा है तो उसको बोलते हैं कॉन्टिन्यूस Tense. और ये तीन अलग-अलग टाइम में चल सकता है। अगर पास्ट में, जैसे कल मैं बाजार जा रहा था, I was going to market yesterday, तो कल कोई काम चल रहा था।
आज मैं आप लोग को अंग्रेजी सिखा रहा हूँ। Today I am teaching you English. तो ये काम प्रेजेंट में चल रहा है तो ये हो जाएगा प्रेजेंट का कंटिन्यूअस Tense. अगर कोई काम फ्यूचर में करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को सेंटेंसेस सिखाता रहूँगा, तो I will be teaching you sentences in next video. तो कोई काम मैं फ्यूचर में करता रहूँगा तो वो हो जाएगा futurecontinuoustense. तो ये अलग-अलग टेंसेस हो गए। अब बात करते हैं हम लोग परफेक्ट Tense की। परफेक्ट Tense का मतलब क्या हुआ कि कोई काम 100% पूरी तरीके से खत्म हो गया है। जब काम खत्म हो जाता है तो हम लोग यूज करते हैं परफेक्ट Tense. यदि काम प्रेजेंट में ख़त्म हुआ है तो वो हो जाएगा presentperfecttense. यदि काम पास्ट में ख़त्म हुआ तो वो हो जाएगा pastperfecttense. यदि काम फ्यूचर में ख़त्म हो जाएगा तो उसे बोलेंगे futureperfecttense. हम लोग एक एक टेंसेस को कॉम्प्रिहेंसिवली जानेंगे। बस यहाँ पर आप नाम याद रखिए, क्योंकि एक ही वीडियो में अगर मैं सारी इन्फॉर्मेशन देना शुरू कर दूं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप लोग बोर हो जाइएगा। अब बात करते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense की। इस Tense की खासियत क्या है? कोई काम पास्ट में स्टार्ट हुआ, ठीक है, कोई काम पास्ट में स्टार्ट हुआ और वो समय हम लोग को मालूम है कि कोई काम कब स्टार्ट हुआ, वो समय मालूम है, और ये काम कब तक चलेगा ये मालूम नहीं है। स्टार्ट कब हुआ ये मालूम है, लेकिन ये कब तक चलेगा ये मालूम नहीं है, तो उसको बोलते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. ये भी तीन अलग-अलग टाइम में हो सकता है। जिस तरीके से मैं आप लोगों को पाँच मिनट से Tense सिखा रहा हूँ, तो I have been teaching you tense for five minutes. तो कोई काम कब स्टार्ट हुआ Tense सिखाने का काम? पाँच मिनट पहले, तो समय हमको पता है। जिस तरह से वह सुबह से पत्र लिख रही है, तो पत्र लिखने का काम कब शुरू हुआ? सुबह से, तो वो सुबह से कोई काम कर रही है, और ये पत्र कब तक लिखना चलेगा उसका ये मालूम नहीं है, और मैं आप लोगों को कब तक Tense सिखाता रहूँगा ये मालूम नहीं है, कब भी ख़त्म हो सकता है। तो कोई काम कब स्टार्ट होता है कब ख़त्म होगा ये मालूम नहीं है, तो इसे सेंटेंस को बोलते हैं हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. अगर इस तरह का सेंटेंस प्रेजेंट में बोले जाते हैं तो वो हो जाएगा presentperfectcontinuoustense. अगर सेंटेंस पास्ट में बोले जाएंगे तो हो जाएगा pastperfectcontinuoustense. यदि सेंटेंस को फ्यूचर टाइम में बोलेंगे तो हो जाएगा futureperfectcontinuoustense. I think आपने ये समझा कि काम के अनुसार Tense के चार अलग-अलग भाग और टाइम के अनुसार Tense के तीन अलग-अलग भाग, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। अब बात करते हैं यहाँ पर एक रूल की कि टाइम और Tense क्या होता है। Tense जो है ना ग्रामर के नियमों से बंधा होता है, उसको ग्रामर का नियम का फॉलो करना होता है। मतलब जो भी ग्रामर्स में रूल बनाए गए हैं उस नियम के अनुसार चलता है Tense. बट टाइम जो है इसको ग्रामर के रूल से कोई मतलब नहीं है, जो भी बोलिए आप टाइम में वो सही हो जाएगा। जिस तरह से हम लोग स्पोकन में बोलते हैं ना, कुछ भी बोल देते हैं, सिर्फ सामने वाले समझना चाहिए कि वो क्या बोलना चाह रहा है, तो वो एक लैंग्वेज हो गया। जैसे हम लोग घर में जो बोलते हैं अपने मम्मी पापा के साथ, अपने दोस्तों के साथ, वो बोली, वो बोली क्या आता है, टाइम में आता है, क्योंकि टाइम इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है, वो किसी का दास नहीं है, किसी का गुलाम नहीं है। बट ये हमारा भाई साहब जो Tense है ये ग्रामर का गुलाम है और इसको ग्रामर के नियमों को फॉलो करना होता है। अगर नहीं फॉलो करेगा तो वो रॉन्ग हो जाएगा। जिस तरीके से एक सेंटेंस अगर बोलेंगे हम आई स्कूल गो टू, ये सेंटेंस समझ नहीं आया, ये सेंटेंस का सिचुएशन भी नहीं बैठा, ये सेंटेंस रॉन्ग है। सेंटेंस को ऐसे बोलना पड़ेगा, आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। तो ये ग्रामर के नियम के अनुसार हुआ, ये Tense है, तो ये सेंटेंस करेक्ट है। तो हम लोग उल्टा पुल्टा नहीं बोल सकते हैं। तो बस आपको इतना बात याद रखना होगा कि जो Tense जो है वो ग्रामर के नियम के अनुसार चलेगा, बट टाइम ग्रामर के अनुसार नहीं चलेगा। इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं, Tense is called time but time is not called tense. Tense को हम लोग टाइम कह सकते हैं बट टाइम को हम लोग Tense नहीं कह सकते हैं, ये बात याद रखनी है। अब नेक्स्ट वीडियो हम लोग जानेंगे टेंसेस के जो टाइप्स होते हैं, PresentIndefiniteTense स्टार्ट करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे सारे Tense को हम लोग कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ेंगे। यदि आपने पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं देखा तो उसको भी देख लीजिए, ताकि आपको जीरो से अच्छी तरीके से इंग्लिश समझ में आए। हे दोस्तों, यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी क्लिक कर ले, ताकि मेरा रोज आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि चैनल का ग्रोथ बढ़ सके और मैं आप लोगों को कमाल कमाल का लेसन सिखा सकूं। Thanks for watching video friends.